हेलो एविवान स्वागत है आप सभी का आज के fan to play fantasy match preview में ये होगा पंजाब वसिस KKR का गेम बहुत ही बड़ा गेम है दोनों sides के लिए ये part of the tournament में हर गेम बन जाता है बड़ा हर टीम के लिए ये गेम खेला जाएगा Eden Gardens पर ये टीम दोनों एक बार मिल चुकी है जो second game of the season था वो ये दोनों नहीं आमने सामने खेला था एंड वहाँ पर चल चला था बनुका का राज और फिफ्टी रंस बनाये थे बनुका राज पक्सा ने उसके अलावा अर्षदीब सेंग ने लिये थे तीन विकेट से नहीं पता है कि केक्यार का जो टॉप ओडर है उन्हें ल को प्रॉप तो कॉछ पॉप उसके बारे में डिसकश करेंगे वनू कंडिशन में अब चलते हैं इन्शॉर करेब के आप सब्सक्राइब करें लाइक बटन हिट करें था कि आपको विडियो चे bouton सरुर एंड साथ साध हमें टेलेग्राम पर जॉइन करेगा final team and updates वही पर आती है टेलेग्राम link भी है description में तो जल्दी से जॉइन कर लिजे अब चलते हैं conditions पर तो ये game खेला जाएगा Eden Gardens पर Eden Gardens पर अब तक हमने बहुत सारे runs देखे हैं एकाज wicket ऐसी थी जहाँ पर spin को मदद मिली थी night game में बड़ उसके अलावर runs ही रहा है constant team यहाँ पर अब देखने लाएक यह होगा कि क्या इस pitch पर runs बनेंगें वापस या नहीं तो pitch report पर खास दियान रखेगा ground dimensions देखने जाओ तो एक side काफी short है वाइल दूसरा side about 70 meters है बट कुछ भी outstandingly long नहीं square meters भी 60 and 66 meters पर काफी short है तो इस point का अब जरूर धियान रखेगा और अब चलते हैं आगे की team की तरफ तो start करेंगे सीधा keeping section से रह्मानुला गुर्बास बन जाते हैं यहाँ पर एक obvious choice last time जब यह दोनों teams मिली थी तब तीनों keepers यही तीनों keepers ने 20 plus तीनों ने बनाया था थोड़ा बहुत contribute करके दिया था बट इस गेम में गुर्बास यह obvious choice बन जाते है जो opening कर रहे हैं साथ-साथ में जो सामने का अटाक है अगर अर्षदीब को निकाल कर खेल पाते हैं तो रंस बनाने का मौका बन सकता है एक ही प्रॉब्लम है गुर्बास के साथ कि shot after shot खेलते हैं कभी कबार careless भी अपने nature में तो वह साब से जील में आप drop risk इन पर ज़रूर ले सकते हो और दूसरे भी दोनों batsman की यही तकलीफ है दोनों जो बाकी बैटर से बाकी कीपर से वह भी इसी स्टाइल से खेलते हैं तो इस सेक्शन में अगर आपको गट फील के साथ दूसरे पिक के साथ भी जाना है तो ज्यादा रिसकी नहीं कहूंगा मैं उस बात को याद रखेगा अगर जितेश और प्रप सिमरन दोनों खेलते हैं फिर भी जितेश की कीपिंग कर रहे हैं अब तक जो भी गेम में दोनों साथ खेलें फिर चलते हैं बैटिंग सेक्शन की तरफ यहां पर जेसिन रॉय का अच्छा टच रहा है और शिकर दवन भी ठीक टाक टच में रहे हैं तो इन दोनों को मैंने अभी के लिए पिक किया हुआ है साथ साथ में वेंकिटे शाहियर भी ठीक टाक चॉइस है अगर आपक पॉसिबिलेटी है कि उनको निकाल कर खेल लें और आगे मैच अपस ध्यान दिया जाए बट जो धवन का मैच अप है यह मुझे लग रहा है कि यह दो तीन बार आउट हो चुके हैं इन बोलर्स को हैं स्ट्राइक ठोड़ा ज्यादा कम है यहां पर मुझे लगता है कि ऐसा जब मैच अप स्ट्राइक रेट कम होता है वो सेकंड इनिंग में ज्यादा अक्टिवेट होता है जब चेज आप कर रहे हो प्रेशर में तब आपके पास ऑप्शन नहीं है बट तो अगर यह फर्स इनिंग में खेल रहे हैं दवन तो फिर रिस्क लेके मतलब नहीं है बट यह 16.8 लाग का फ्री कॉंटेस्ट है तो अच्छा खासा मौका है आपके लिए अब चलते हैं आगे की टीम की तरफ अल राउंडर सेक्शन में मैंने काफी सारे अल राउंडर को लिया रखा है अब क्यों लिया है क्योंकि यह जो कंडिशन है अच्छी फॉर बैटिंग है पर इसकवर निद्गी मैं है आपको एसे बॉलर को लेना पड़ेगा जो आपको दोनों फैसें में कॉंटिब्यूट करके दैं लियम लिवंग्स टन ढोलिंग बाटिंग दोनों करके देंगे बाटिंग कंडिशन जिये एंजञा करेंगे सेम ऑंड्रे रसिल डैट में अग सब्सक्राइब करें अगर काफी टीम में तो फिर में उनको स्विच आउट कर सकता हूं विच सिकंदर राजा जो इंपोर्टेंट पोजेशन में बैटिंग भी कर रहे हैं साथ-साथ ओवर्स भी कर रहे हैं सामने के क्यार में बहुत सारे लेफ्टीज भी है तो अच्छा खासा मौका है सिकंदर राजा के लिए हैंस यह भी एक चॉइस बन सकते हैं टोटली डिपेंडिंग ऑन कंडिशन लाइन अप आई विल गो बिट्वीन वन राजा और नरायन बोलिंग की बात करें तो यहां पर मैं जा रहा हूं कगीज और अ अर्षदीप सेंग और वरुन चक्रवती एकदम स्ट्रेटफरवर्ड चॉइस यहां पर कोई रिस्क नहीं ले रहा हूं है एस वेब वरोरा हर्षद राना राज लास्कियम में इंप्रेसिव रहें बट कितना कोटा मिलेगा वो ना आपको पता है न हमें हर प्रीद ब्रार का भी सिमिलरी स्टोरी रहा है अब तक तो हैंस मैं इस सेक्शन में सेफ ही जारा हूं कैप्टन और वाइस-क्याप्टन उन प्लेयर्ज के साथ जारा हूं जिनका मौका गैरेंटीड है ऑन्ड़ेज अगर पहले बोलिंग कर रहें तो रहेंगे वाइस-क्याप्टन अगर न शार्दुल ठाकुर 27 वरुन चक्रदी बोलिंग करते हुए 27 और सुनिल नरायन एड बोलिंग 2 शार्दुल ठाकुर वाल बोलिंग 1 इन पिक्स को आप जरूर ट्राय करेगा एड जितेश शर्मा वाइल बाटिंग 1 एप लिंक ए डिस्क्रिप्शन में 50 रुपीज आपको डिर रहेंगे थैंक यू सो मच